नमस्कार, आप लोगों का Top Ten Classes के प्यारे से यूट्यूब फैमिली पर स्वागत है। गाइस आज के लेक्चर में हम लोग बात करने वाले कक्षा बारह की भौतिक विज्ञान की मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक। आज की क्लास गाइस काफी लंबी होने वाली है, तो आप शुरू से लेकर अंत तक बने रहिएगा। और आज हम काफी टॉपिक पर कवर करने वाले हैं प्यारे बच्चों। तो चलिए लेक्चर को स्टार्ट कर लेते हैं बिना आपके टाइम को गंवाए हुए। और चैनल पे नया आए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा प्यारे बच्चों। वीडियो पसंद आता है वीडियो को लाइक करके दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलिएगा। चलिए सबसे पहले हम चर्चा करेंगे लेंस सूत्र, अर्थात उत्तल लेंस के लिए क्या होता है और अवतल लेंस के। प्यारे बच्चों एक बात बता देना चाहते हैं, चाहे उत्तल लेंस के लिए हो चाहे अवतल लेंस के लिए हो, लेंस का सूत्र एक ही होता है। अब हम उन्हीं सूत्रों का यहाँ निगमन करेंगे। यहाँ हम केवल उत्तल लेंस का नहीं अवतल लेंस के भी सूत्र का निगमन करने वाले प्यारे बच्चों। ऐसा नहीं कि उत्तल बता के अवतल आपके लिए छोड़ दिया जाए, हम दोनों बताएंगे। तो सबसे पहले हम समझते हैं कि ये डायग्राम जो बनाया गया है प्यारे बच्चों, ये डायग्राम कैसे बना। आ, मतलब आपको अगर समझना है, बेसिक चीजों की जानकारी लेनी है तो प्यारे बच्चों आपको आई लिंक पर दिखाई पड़ रहा होगा लेंस द्वारा प्रतिबिंब का बनना। आई लिंक पे आपको लेंस द्वारा प्रतिबिंब का बनना दिखाई पड़ रहा होगा। आप उसको वहां से ओपन करके फुल वीडियो अगर देख लेते हैं तो आपको सारा चीज क्लियर हो जाएगा, कहीं भी कोई भी प्रकार का डाउट नहीं रह जाएगा। अब आप समझिए मैंने क्या किया कि हमने एक उत्तल लेंस लिया। मान लेते हैं कि एल कोई एक क्या है, उत्तल लेंस है। माना एल क्या है, कोई एक उत्तल लेंस है जो कि काफी पतला है प्यारे बच्चों। अब उसका प्रकाशिक केंद्र सी है, लेंस का प्रकाशिक केंद्र सी है और मुख्य फोकस F1 और क्या है, F2 है। मुख्य फोकस F1 और क्या है प्यारे बच्चों, F2 है। अब जो वस्तु है वो वस्तु F1 और 2F1 के मध्य रखी गई है। देखिए A और B, कोई A और B वस्तु है जो कि टू एफ वन और टू एफ वन के मध्य रखी गई है। तो यहां से दो प्रकाश किरणें निकली है, एक प्रकाश किरणें मुख्य अक्ष के समांतर गई हैं और एक प्रकाश किरणें जो है प्रकाशिक केंद्र से होकर गई है। एक प्रकाश किरणें मुख्य अक्ष के समांतर गई हैं और एक प्रकाश किरणें प्रकाशिक केंद्र से होकर गई हैं प्यारे बच्चों। अब जो मुख्य अक्ष के समांतर जाती हैं वो द्वितीय फोकस से होकर जाती हैं और जो प्रकाशिक केंद्र से होकर जाती है वो सीधे निकल जाती है। और ये दोनों प्रकाश किरणें जहां पर काटती हैं इस वस्तु का क्या बन जाता है, प्रतिबिंब बन जाता है। तो प्रतिबिंब देखिए बड़ा बना है, ए डैश बी डैश बना है। ठीक प्यारे बच्चों, तो उम्मीद है कि आपको डायग्राम, आपको ये जो डायग्राम है वो समझ में आ गया होगा। अब मान लेते हैं प्रकाशिक केंद्र से जहां वस्तु रखा गया वहां की दूरी u है और प्रकाशिक केंद्र से जहां प्रतिबिंब बन रहा है वहां की दूरी v है और प्रकाशिक केंद्र और F2 के बीच की दूरी जो है f है, यानी मुख्य फोकस है। प्रकाशिक केंद्र और मुख्य फोकस के बीच की दूरी फोकस दूरी होती है f। ठीक, तो आइए हम लोग इसका डेरिवेशन करते हैं प्यारे बच्चों, बहुत ही सरल और बहुत ही आसान भाषा में। सबसे पहले हम करेंगे क्या, त्रिभुज ए बी सी, अगला A dash B dash C एक दूसरे के समरूप है। त्रिभुज शुरुआत करते हैं प्यारे बच्चों, त्रिभुज ए बी सी तथा त्रिभुज A dash B dash C एक दूसरे के समरूप है। एक दूसरे के क्या है, समरूप है। अब आप समरूप क्या होता है क्या नहीं होता, आप आपने हाई स्कूल में पढ़ा होगा। एक दूसरे के क्या है, समरूप। समरूप का मतलब होता है सेम टू सेम, एक सेम टू सेम डिट्टो दिखने वाले, कहने का मतलब। अब देखिए प्यारे बच्चों कैसे समरूप हुआ, आप वहां से देखिए, ये एंगल 90 हो गया और ये एंगल भी 90 हो गया। देखिए ये दोनों एंगल समकोण हो गए। अब आप देख पा रहे होंगे कि ये वाला जो एंगल है, ये वाला और ये वाला जो एंगल है, ये दोनों भी एंगल आपस में क्या हो जाएंगे, बराबर होंगे। क्यों? क्योंकि ये शीर्षाभिमुख कोण हो जाएगा प्यारे बच्चों। और जिस त्रिभुज की दो संगत कोणें आपस में बराबर हो जाए वो दोनों त्रिभुज सर्वांग सम होता है। ऐसे अगर आप एग्जाम्पल लेना चाहते हैं, अगर कोई एक त्रिभुज ऐसा है और एक त्रिभुज क्या है प्यारे बच्चों ऐसा बना हो, और उस त्रिभुज के, उस त्रिभुज का ये वाला कोण, ये वाला कोण भी 30 हो और ये भी 30 हो और ये क्या हो 90 हो, ये भी 90 हो, तो ये दोनों त्रिभुज एक दूसरे के क्या होते हैं, समरूप होते हैं, क्योंकि इनके दो संगत कोण आपस में क्या होते हैं, बराबर होते हैं। जिस त्रिभुज के दो संगत कोण आपस में बराबर हो जाए वो त्रिभुज क्या होते हैं, समरूप होते हैं। अब समरूपता का नियम क्या कहता है, अगर त्रिभुज समरूप हो गए तो समरूपता का नियम कहता है प्यारे बच्चों कि ये संगत भुजाओं का अनुपात, संगत भुजाओं का अनुपात, संगत भुजा कहने का मतलब कि जो भुजा आप इधर ले रहे हो वही भुजा आपको उधर भी लेना। इधर आपने लंब लिया तो इधर भी लंब लेंगे। संगत भुजा ए बी और कौन है, पी क्यू, इसे कहेंगे संगत भुजाओं का अनुपात, आपस में बराबर होते हैं। अब जैसे बीसी लिए तो इधर हम आर क्यू ले लेंगे, तो बीसी बटे क्या हो जाएगा, आर क्यू. अब इधर आपने एसी लिया तो उधर आपने पी आर ले लिया, ये आपस में क्या होते हैं, बराबर होते हैं। ये समरूपता का सिद्धांत है प्यारे बच्चों, और इसी सिद्धांत पे आज के डेरिवेशन को हम लोग समाप्त करने वाले हैं यहाँ पर। तो चलिए, त्रिभुज ए बी सी और त्रिभुज ए डैश बी डैश एक दूसरे के क्या हो गए, समरूप हो गए। अब जब समरूप हो गए तो समरूपता का नियम क्या कहता है प्यारे बच्चों, ए बी बटे पी क्यू। तो इधर ए बी है, इधर ए डैश और बी डैश है, तो लिख सकते हैं ए बी बटे ए डैश बी डैश बराबर क्या हो जाएगा, बराबर क्या होगा, बी सी। देखिए बी सी है ना, तो बी सी के बजाय यहाँ ए सी है और ए डैश सी है, तो ए सी बटे क्या हो जाएगा, ए डैश सी।
समीकरण नंबर एक। किसी को कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए। अब हम एक त्रिभुज दूसरा ले रहे हैं प्यारे बच्चों, यहां से लेके ये वाला त्रिभुज ई सी एफ टू दिख रहा है, त्रिभुज ई सी एफ टू, त्रिभुज ई सी एफ टू तथा अगला वाला जो त्रिभुज है प्यारे बच्चों वो त्रिभुज है A dash B dash F two, त्रिभुज A dash B dash F two एक दूसरे के समरूप हैं, एक दूसरे के क्या हैं, समरूप है। भैया जब ये एक दूसरे के क्या हैं, समरूप हैं, तो समरूपता का नियम क्या कहता है, ध्यान से देखिएगा जरा। भैया ये वाले त्रिभुज इस त्रिभुज के क्या है, समरूप है, वही प्रोसेस नब्बे नब्बे और ये ये शीर्षाभिमुख, ठीक। जब समरूप है तो EC बटे ए डैश बी डैश हो जाएगा, यहां से इस नियम से क्या होगा, EC बटे ए डैश और बी डैश बराबर क्या होगा प्यारे बच्चों, ध्यान से देखिएगा, अगला हो जाएगा सी एफ टू, क्या हो जाएगा सी एफ टू और बटे क्या हो जाएगा ए डैश एफ टू, क्या हो जाएगा ए डैश एफ टू। ध्यान से अगर देख रहे होंगे चित्र में देखिए तो जो EC है वो ए बी के क्या है, बराबर है। तो चित्र से ये पता चल रहा है, चित्र से देखने पर जो EC है वो ए बी के क्या है, इक्वल है। EC जो है ना वो ए बी के क्या है, इक्वल है। तो जहां EC है प्यारे बच्चों वहां हम ए बी रख सकते हैं, जहां EC है वहां हम ए बी रख सकते हैं। तो ए बी बटे क्या हो जाएगा, ए डैश और बी डैश बराबर सी एफ टू बटे ए डैश एफ टू, ठीक। समीकरण नंबर दो, समीकरण एक और समीकरण दो। अब आप समीकरण एक और दो को देखिए तो एक पक्ष आपस में बराबर है तो हम कह सकते हैं दूसरे पक्ष भी आपस में क्या होंगे, बराबर होंगे। तो हम यहां से ये चीज लिखेंगे, समीकरण एक व दो की तुलना करने पर समीकरण एक व दो से क्या हो जाएगा, बताइए प्यारे बच्चों, हो जाएगा ए सी बटे ए सी बटे ए डैश सी बराबर सी एफ टू बटे ए डैश एफ टू। आइए सबकी हम केवल वैल्यू रखते हैं प्यारे बच्चों, वैल्यू क्या रखते हैं, समीकरण नंबर अगर तीन बनाना चाहे तो बना सकते हैं, नहीं तो पहले देख लीजिए कि किन की वैल्यू आपको नहीं पता। जैसे ए से लेके सी की वैल्यू पता है, ए डैश से लेके सी तक, ए डैश से लेकर सी तक की वैल्यू पता है, सी एफ टू भी पता है, परंतु A dash F two, ए डैश एफ टू आपको नहीं पता है, यही केवल एक चीज समझना, ए डैश एफ टू। मुझे यहां से यहां तक की दूरी चाहिए प्यारे बच्चों, तो ध्यान से देखिए, अगर हम ये वाली दूरी चाहिए तो मुझे यहां से टोटल ए डैश सी में से सी एफ टू को माइनस करना पड़ेगा, ए डैश सी में से ए डैश सी में से ए डैश सी में से सी एफ टू क्या करना पड़ेगा, माइनस करना पड़ेगा। देखिए इतनी इतनी दूरी चाहिए, अगर मुझे यहां से यहां तक दूरी पता और ये पता है तो प्यारे बच्चों इतनी दूरी में से इतनी दूरी काट के बाहर कर दे तो उधर वाली बच जाएगी ना, तो वही चीज हम लिखना चाह रहे हैं। तो क्या लिखेंगे यहाँ, ए डैश एफ टू जो है वो किसके बराबर है जानते हैं, A dash C, A dash C minus क्या है, सी एफ टू के बराबर है। ए डैश सी माइनस क्या हो जाएगा, सी एफ टू। तो क्या हम यहाँ पर रख सकते हैं, बिल्कुल रख देते हैं। ए सी बटे क्या हो जाएगा, ए डैश सी बराबर सी एफ टू है, और पूरे के बटे क्या हो जाएगा बताओ, A dash C minus C F two. समीकरण नंबर तीन, समीकरण नंबर तीन। अब हम क्या करेंगे, इन सब की वैल्यू चिन्ह परिपाटी की मदद लेते हुए रख लेंगे, चिन्ह परिपाटी की सहायता से उन सब की वैल्यू रखेंगे। तो चलिए ध्यान से देखते हैं। अब जो एसी है, जो एसी है वो देखिए ए से लेके सी की दूरी यू है, परंतु ये जो है प्रकाशिक केंद्र के बाएं की तरफ की दूरी है, तो प्यारे बच्चों बाएं तरफ की दूरी ऋणात्मक होती है और दाएं तरफ की दूरी धनात्मक होती है, इस बात को ध्यान देना। तो इधर वाली यू हो जाएगी, तो अर्थात जो एसी है ना वो एसी जो है यू के बराबर होगा, परंतु माइनस यू के बराबर होगा। अगला A dash C, A dash C यहां से लेके यहां तक की दूरी कितनी है, वी है, ये प्लस होगा। क्यों प्लस होगा, क्योंकि प्यारे बच्चों वो दाएं की तरफ की है। अगला अगर मुझे सी एफ टू चाहिए तो सी एफ टू क्या हो जाएगा, सी एफ टू कितना है, यहां से लेके यहां तक, तो एफ है, ये भी आपका क्या होगा, प्लस एफ होगा। तो ये सब मान समीकरण तीन में रखने पर, चलिए ये सब मान, ये सब मान समीकरण तीन में रखने पर, कहां पर रखने पर प्यारे बच्चों, समीकरण तीन में रखने पर। अब आप अगर समीकरण नंबर तीन देख रहे होंगे तो दिखाई पड़ रहा होगा एसी है, तो एसी के स्थान पे हम माइनस यू रखेंगे, फिर बटे ए डैश सी है वहां वी रखेंगे, बराबर सी एफ टू, यहाँ है ना। अब C F two, C F two का मान कितना है प्यारे बच्चों, एफ है, और A dash C, A dash C का मान कितना है, वी है, और फिर सी एफ टू है तो माइनस एफ, ठीक। अब क्रॉस मल्टीप्लाई कर देते हैं प्यारे बच्चों, बस क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो यू का गुना वी से करेंगे तो minus U V, minus U का गुना माइनस एफ से करेंगे तो प्लस यू एफ हो जाएगा, क्योंकि माइनस माइनस प्लस होता है। वी का गुना एफ से करेंगे तो वी एफ हो जाएगा, ठीक। लास्ट में हम लोग क्या करते हैं, दोनों पक्षों में, दोनों पक्षों में यू वी एफ से भाग देने पर, यू वी एफ से क्या करने पर, भाग देने पर, जैसे ही आप दोनों पक्षों में यू वी एफ से भाग देंगे तो माइनस यू बी बटे यू वी एफ हो जाएगा, प्लस यू एफ बटे यू वी एफ हो जाएगा, बराबर वी एफ बटे यू वी एफ हो जाएगा। ये दोनों कैंसिल हो जाएंगे, यू एफ से यू एफ कैंसिल हो जाएगा, यू बी से यू बी कैंसिल हो जाएगा, तो यहाँ माइनस एक बटे एफ बचेगा प्यारे बच्चों, वहाँ एक बटे वी बचा है, यहाँ एक बटे यू बचा है, ठीक। अब आप ध्यान से देखिए, अगर हम करते क्या है, थोड़ा सा आपको समझना बस, अगर हम इन इस वाले पक्ष को उधर लेके जाएं तो ये वाला पक्ष प्लस हो जाएगा प्यारे बच्चों, तो एक बटे वी बराबर एक बटे you plus एक बटे एफ। अब ये वाला पक्ष अगर बराबर किधर ला दे तो माइनस हो जाएगा, ये वाला पक्ष बराबर किधर आएगा तो माइनस हो जाएगा। तो क्या मिलेगा फार्मूला, एक बटे वी माइनस एक बटे यू बराबर एक बटे एफ। इस प्रकार प्यारे बच्चों ये आपका उत्तल lens ke liye sutra प्राप्त हो जाता है, जहां v प्रतिबिंब की दूरी है, u वस्तु की दूरी है और f जो है फोकस दूरी है प्यारे बच्चों। इस प्रकार आपका उत्तल lens ke liye sutra कंप्लीट होता है। उम्मीद है कि आपको कहीं भी किसी भी प्रकार का कोई डाउट नहीं रह गया होगा। आप इनका एक स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं। अभी तक आपने सेशन को शेयर नहीं किया तो सेशन को शेयर जबरदस्त कीजिएगा प्यारे बच्चों। तो गाइज आइए हम बात कर लेते हैं अवतल lens ke liye sutra ka nigaman कैसे करते हैं। प्यारे बच्चों केवल अवतल लेंस में ये होता है कि आपके जो डायग्राम है वो केवल बदल जाता है, बाकी प्रोसेस सेम टू सेम वही होता है। क्या होता है कि अवतल लेंस में जो प्रतिबिंब बनता है प्यारे बच्चों वो केवल दो ही स्थितियों में बनता है, बाकी सभी स्थितियां जो है वही सेम टू सेम रहता है जो दो स्थितियों में प्रतिबिंब बनता है। ये भी जो है आपको उसी video में क्लास बताया गया है कि अवतल लेंस द्वारा प्रतिबिंब कैसे बनता है प्यारे बच्चों। आप वहां से अगर देखे होंगे तो आपको जरूर अच्छे तरीके से ये चीज समझ में आ रहा होगा। फिलहाल हम यहाँ पर जरूर समझेंगे। मान लेते हैं कि माना कोई एक अवतल लेंस है। अवतल लेंस कौन होता, क्या होता है प्यारे बच्चों, जो किनारे पर मोटा हो बीच में क्या हो पतला हो उसे हम अवतल लेंस कहते हैं। अब इसके जो है, जो वस्तु है वो अनंत और F2 के मध्य रखी गई है। अनंत और F2 के मध्य कोई वस्तु AB है, कोई वस्तु क्या है प्यारे बच्चों, AB है। अब यहां से दो प्रकाश किरणें निकली हैं, एक प्रकाश किरणें जो है मुख्य अक्ष के समांतर गई है, ये वाली एक प्रकाश किरणें मुख्य अक्ष के समांतर गई, जो कि अवतल लेंस से अपवर्तित होने के पश्चात अपने मार्ग से विचलित होकर बाहर की तरफ निकल गई। और दूसरी प्रकाश किरणें प्रकाशिक केंद्र से होकर गई और जो कि सीधे निकल गई बिना विचलित हुए। तो प्यारे बच्चों ये दोनों प्रकाश किरणें एक दूसरे से इधर की तरफ तो मिलने वाली नहीं है, अर्थात इधर प्रतिबिंब बनेगा ही नहीं बनेगा। इन दोनों किरणों को पीछे की तरफ बढ़ाया गया, तो दोनों किरणों को पीछे की तरफ बढ़ाने पर ये दोनों प्रकाश किरणें इस बिंदु पे काटी, जहां पर बना हुआ प्रतिबिंब ए डैश और बी डैश आपको दिखाई पड़ा, जो कि F2 और C के मध्य बनता है प्यारे बच्चों। तो इस प्रकार ये जो डायग्राम है वो आपका कंप्लीट हो जाता है। अब यहां पर आपको जो त्रिभुज हल करने हैं वो त्रिभुज हैं ए ए बी सी, त्रिभुज ए बी सी और A dash B dash C, एक त्रिभुज ये है। चलिए इन दोनों त्रिभुज को पकड़ते हैं। <clears throat> क्या करते हैं, त्रिभुज त्रिभुज ए बी सी और अगला त्रिभुज जो है त्रिभुज A dash B dash C एक दूसरे के समरूप है, एक दूसरे के क्या है प्यारे बच्चों, समरूप है। इस बात को ध्यान दीजिएगा। जब ये एक दूसरे के समरूप है तो समरूपता का नियम क्या कहता है? समरूपता का नियम अभी मैंने पी कुछ मिनट पहले या कुछ पिछले वाले टॉपिक में बताया था कि इनकी संगत भुजाओं का अनुपात आपस में क्या होता है, बराबर होता है। अर्थात ए बी बटे ए डैश बी डैश क्या हो जाएगा, ए बी बटे क्या हो जाएगा, ए डैश बी डैश बराबर क्या होगा, सोचिए ए बी बटे ए डैश बी डैश बराबर क्या हो जाएगा। अगला ध्यान दीजिए, अगला होगा अब ए सी बटे ए डैश सी, ठीक, ए सी बटे ए डैश सी, समीकरण नंबर एक। अब हम दूसरा त्रिभुज पकड़ेंगे। दूसरा त्रिभुज कौन सा है प्यारे बच्चों, यहां देखिए दूसरा त्रिभुज जो है वो आपका है डी सी एफ टू, त्रिभुज डी सी एफ टू दिख रहा, त्रिभुज डी सी एफ टू। और अगला जो त्रिभुज है, अगला त्रिभुज है A dash B dash F two, त्रिभुज A dash B dash F two एक दूसरे के समरूप है, एक दूसरे के क्या है, समरूप।
अब जब ये एक दूसरे के समरूप है तो समरूपता का नियम क्या कहता है प्यारे बच्चों, जरा सा बताइएगा। एक दूसरे के क्या है, समरूप है, तो समरूपता का नियम कहता है, ध्यान से देखिएगा, D C F two, D C F two में जो ये डी सी है वो लंब का काम कर रहा है, तो डी सी बटे A dash B dash, D C देखिए यहां से डी सी बटे A dash B dash, D C बटे क्या हो जाएगा, A dash B dash equal to अगला क्या हो जाएगा प्यारे बच्चों, ये भुजा देखिए सी एफ टू आपको चित्र में दिखाई पड़ रहा होगा, देखिए सी एफ टू यहां से लेके यहां तक, तो सी एफ टू पूरे के बटे B dash F two, B dash F two, B dash F two नहीं बल्कि ए डैश एफ टू होगा प्यारे बच्चों, तो क्या हो जाएगा, ए डैश एफ टू हो जाएगा, ठीक। ये अब आप अगर चित्र से देख रहे होंगे तो चित्र से आपको ये चीज जरूर देखने को मिल रहा होगा प्यारे बच्चों कि जो आपका डीसी है, ये वाली जो भुजा है वो ए बी के बराबर है भैया, तो डीसी जो डीसी है वो ए बी के क्या है, इक्वल है। क्या हम ये चीज यहां रख दें, तो डीसी के स्थान पे ए बी रख देंगे बटे ए डैश बी डैश बराबर सी एफ टू बटे क्या हो जाएगा, ए डैश एफ टू। अब ध्यान से देखिएगा, यहां पर क्या करते हैं, समीकरण नंबर इसे क्या बना देते हैं, दो बना देते हैं। अब हम आप देख पा रहे होंगे कि समीकरण एक और दो में एक पक्ष आपस में इक्वल है, इसलिए ये आपस में भी इक्वल होगा, मतलब ये इनके बराबर है प्यारे बच्चों और ये भी इनके बराबर है, ये दोनों आपस में बराबर थे, ये दोनों आपस में बराबर। तो समीकरण एक और दो से, समीकरण एक व दो से क्या हो जाएगा, समीकरण एक और दो से एसी बटे ए डैश सी, एसी बटे ए डैश सी बराबर क्या हो जाएगा, सी एफ टू बटे ए डैश एफ टू। अब इसमें जिसकी वैल्यू नहीं पता होगा उसको हम दूसरे रूप में बदल देंगे, जैसे ए सी ए डैश सी की वैल्यू पता, सी एफ टू की वैल्यू पता, परंतु ए डैश एफ टू की वैल्यू नहीं पता है। यहां से लेके यहां तक की दूरी, यहां से लेके यहां तक की दूरी मुझे चाहिए, यहां से यहां तक की पता, यहां से यहां तक पता, तो लिख देंगे इसे C F two, C F two minus C A dash, इसे हम लिख सकते हैं। चित्र से अगर देखेंगे तो क्या मिलेगा, चित्र से जो ए डैश एफ टू है, ए डैश एफ टू जो है वो C F two minus C A dash के बराबर है। C F two, C F two में से सी ए डैश घटा देंगे, यही यहां से लेके यहां तक की दूरी मिल जाएगी आपको, ठीक।
तो ये बदल देते हैं प्यारे बच्चों। अब ए सी बटे क्या मिल गया यहाँ, ए डैश सी बराबर सी एफ टू तो नहीं बदलना, बल्कि ए डैश एफ टू बदलना। ए डैश एफ टू क्या हो जाएगा, C F two minus C A dash, समीकरण नंबर तीन हो गया। ठीक, अब हम सबका केवल मान रखेंगे, ध्यान से देखिए। अब ए सी, ए से लेके सी की दूरी एफ है। एक बात आप ध्यान दीजिए, अवतल लेंस में सभी दूरियां दर्पण के बाएं तरफ है, इसलिए सभी दूरियां ऋणात्मक होगी, इस बात को ध्यान देना। तो भैया ए सी, ए से लेके सी के बीच की दूरी यू है, ए सी बराबर माइनस यू रखेंगे। ठीक, अगला ए डैश सी, तो चित्र में देख रहे होंगे वी के बराबर है, तो ए डैश सी बराबर वी होगा, परंतु माइनस we होगा। आगे सी एफ टू जो है वो माइनस एफ के बराबर होगा। अब ये सब मान समीकरण तीन में रख दीजिए, बस डेरिवेशन आपका कंप्लीट हो जाएगा प्यारे बच्चों। ये सब मान समीकरण तीन में रखने पर, समीकरण तीन में रखने पर, अब समीकरण तीन क्या है प्यारे बच्चों, यहां देखिए एसी है तो एसी के स्थान पे minus U, A dash C है तो ए डैश सी के स्थान पे माइनस वी बराबर, फिर सी एफ टू है तो सी एफ टू के स्थान पे माइनस एफ, और C F two minus C A dash तो सी एफ टू के स्थान पे माइनस एफ, आगे सी ए डैश के स्थान पे माइनस बी है तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस बी, क्योंकि पहले से ही माइनस था वहां पे, माइनस माइनस से कैंसिल, क्रॉस मल्टीप्लाई, you का गुना माइनस एफ से करेंगे तो माइनस यू एफ आएगा, यू का गुना वी से करेंगे तो यू वी आएगा, वी का गुना एफ से करेंगे तो माइनस वी एफ आएगा। तो प्यारे बच्चों करते क्या है, दोनों पक्षों में यू वी एफ से भाग देने पर, दोनों पक्षों में यू वी एफ से भाग देने पर, अब जैसे ही आप दोनों पक्षों में यू वी एफ से भाग देंगे तो यहां यू एफ बटे यू वी एफ आ जाएगा, प्लस यू वी बटे क्या आ जाएगा, यू वी एफ आ जाएगा, बराबर माइनस वी एफ बटे यू वी एफ. तो ये ये चीज कैंसिल हो जाएगा, यू वी से यू वी कैंसिल हो जाएगा, यू एफ से यू एफ कैंसिल हो जाएगा, तो यहां बचेगा माइनस एक बटे वी, यहां बचेगा एक बटे एफ, यहां बचेगा प्यारे बच्चों माइनस एक बटे यू. अब ध्यान दीजिए, माइनस एक बटे वी उधर चला जाए तो प्लस हो जाएगा, तो एक बटे एफ बराबर ये उधर गया तो प्लस हुआ और वो पहले ही से माइनस है आपके, तो एक बटे एफ बराबर एक बटे वी माइनस एक बटे यू. ये रहा प्यारे बच्चों अवतल lens ke liye sutra. तो देखिए आप उत्तल और अवतल के लिए दोनों के लिए वही सूत्र है, प्रोसेस भी सेम टू सेम वही है प्यारे बच्चों, केवल आपके डायग्राम में बदलाव होता है। उम्मीद है कि आपको उत्तल लेंस और अवतल लेंस दोनों के सूत्र अच्छे तरीके से समझ में आया होगा, केवल आपको एक बार अभ्यास करने का जरूरत है प्यारे बच्चों। तो आप इसका एक स्क्रीनशॉट लीजिएगा, फिर नेक्स्ट टॉपिक की चर्चा करते हैं। तो गाइस हमारी नेक्स्ट टॉपिक है रेखीय आवर्धन। अब हम देखेंगे रेखीय आवर्धन क्या होता है। एक छोटी सी टॉपिक है प्यारे बच्चों, परंतु आपको जो एग्जाम में क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं तो आपको जानना जरूरी होता है प्यारे बच्चों। तो छोटी छोटी बूंदों से तो बड़े बड़े घड़े भर जाते हैं प्यारे बच्चों। तो ध्यान देना रेखीय आवर्धन क्या होता है। जैसे कि अभी आपने जब उत्तल लेंस और अवतल lens ke liye sutra बना निगमन कर रहे थे तो आपने वहां देखा था ए और बी, ए और बी, ठीक। अब जो ए और बी है प्यारे बच्चों वो जो है वस्तु की लंबाई होती है, और जो ए डैश और बी डैश बनता था वो प्रतिबिंब की लंबाई होती थी। आपको यहां पर स्क्रीन पे दिखाई पड़ रहा होगा, जो अभी हमने डायग्राम बनाया था वो डायग्राम आपके स्क्रीन पे दिखाई पड़ रहा होगा। आप इस इस, इस डायग्राम में आप देखिए कि जो ए और बी है प्यारे बच्चों, जो ए और बी है वो आपके वस्तु की लंबाई है। यदि उसे हम ओ नाम दे दे, ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट मतलब वस्तु, उसे ओ नाम दे, और जो ए डैश और बी डैश बनाया उसे हम आई नाम दे, इमेज, तो उसका अनुपात ही रेखीय आवर्धन कहलाता है। अर्थात मुख्य अक्ष के ऊपर वस्तु बनता है, मुख्य अक्ष के नीचे प्रतिबिंब बनता है। तो मुख्य अक्ष के ऊपर नापी गई लंबवत दूरी, नापी गई लंबवत दूरी अर्थात वस्तु की लंबाई, और मुख्य अक्ष के नीचे, नीचे मुख्य अक्ष के नीचे लंबवत मापी गई दूरी अर्थात प्रतिबिंब की लंबाई का अनुपात ही रेखीय आवर्धन कहलाता है। तो प्यारे बच्चों रेखीय आवर्धन अर्थात हम चर्चा कर लेते हैं, तो छोटी सी डेफिनेशन है इसकी, अगर लिखना चाहेंगे तो आप लिख सकते हैं। प्रतिबिंब की लंबाई, किसकी लंबाई प्यारे बच्चों? प्रतिबिंब की लंबाई, प्रतिबिंब की लंबाई वह वह वस्तु की लंबाई का अनुपात ही वस्तु की लंबाई का अनुपात ही अनुपात ही रेखीय आवर्धन कहलाता है। क्या कहलाता है? रेखीय आवर्धन, रेखीय आवर्धन कहलाता है, रेखीय आवर्धन कहलाता है। ठीक, अगली पॉइंट की बात करें, इसे हम स्मॉल एम से व्यक्त करते हैं, इसे स्मॉल एम से व्यक्त करते हैं। किससे व्यक्त करते हैं प्यारे बच्चों? स्मॉल एम से व्यक्त करते हैं। ठीक, इतनी बात क्लियर हुई। आइए हम फार्मूला इसका लिख लेते हैं प्यारे बच्चों। फार्मूला क्या हो जाएगा? रेखीय आवर्धन, रेखीय आवर्धन, ठीक, रेखीय आवर्धन को हम स्मॉल एम से व्यक्त करते हैं ना, तो स्मॉल एम बराबर क्या होता है? प्रतिबिंब की लंबाई। किसकी लंबाई प्यारे बच्चों? प्रतिबिंब की लंबाई, प्रतिबिंब की लंबाई और बटे प्रतिबिंब की लंबाई को हम आई से डिनोट करते हैं। किससे डिनोट करते हैं प्यारे बच्चों? आई से। और बटे क्या हो जाएगा? वस्तु की लंबाई। बटे क्या हो जाएगा? वस्तु की लंबाई, वस्तु की लंबाई। अब वस्तु की लंबाई कौन है? ओ है। वस्तु की लंबाई कौन है? ओ है। ठीक, ध्यान से देखिए। अब ये हो गया रेखीय आवर्धन का फॉर्मूला, प्रतिबिंब की लंबाई बटे वस्तु की लंबाई। अगर इसको हम u और v के पदों में लिखना चाहें तो u और v के पदों में क्या हो जाता है प्यारे बच्चों, वो ध्यान दीजिएगा। इसी को हम अगर u और v के पदों में लिखना चाहें तो इसे लिख सकते हैं v, v होता है ना, तो v क्या होता है? लेंस से प्रतिबिंब की दूरी, लेंस से प्रतिबिंब की दूरी, लेंस से प्रतिबिंब की दूरी। तो प्रतिबिंब की दूरी को हम v से व्यक्त करते हैं। बटे क्या हो जाएगा? लेंस से वस्तु की दूरी, लेंस से वस्तु की दूरी, वस्तु की दूरी को हम किससे दिखाते हैं? U से दिखाते हैं। ठीक, तो प्यारे बच्चों ये हो जाएगा। अगर हम इसे सांकेतिक रूप में लिखें तो m बराबर आई बटे ओ बराबर v बटे u, ये फार्मूला होता है रेखीय आवर्धन का। ठीक, इस प्रकार रेखीय आवर्धन। यहां पर कुछ पॉइंट बात करते हैं प्यारे बच्चों। ये होता है स्पेशल केस, या हम कहते हैं शॉर्ट ट्रिक जानने का कि भाई प्रतिबिंब बड़ा बनेगा या छोटा बनेगा। प्यारे बच्चों बिना चित्र को देखे, बिना चित्र को देखे कैसे पता करेंगे कि प्रतिबिंब बड़ा बनेगा या छोटा बनेगा। तो ध्यान से देखना यारो। पहला पॉइंट, यदि, यदि जो यम है, जो यम है वो क्या हो जाए, एक के बराबर हो जाए। यदि जो m है वो एक के बराबर हो तो तो प्रतिबिंब सदैव वस्तु के बराबर बनेगा। ध्यान देना। अब कैसे प्यारे बच्चों समझ लेना, ट्रिक क्या लगती है यहां पर। जब यम का मान एक तभी आएगा जब ओ का भी मान दो हो, आई का भी मान दो हो। जब ओ का मान चार हो, आई का भी मान चार हो। जब ओ का मान छह हो तो आई का भी मान छह हो। मतलब यारो सेम सेम डिजिट लिखने का मतलब होता है प्रतिबिंब तब आ, वस्तु के बराबर बन रहा है, समझ रहे हैं ना। तो इसीलिए कह रहे हैं यदि यम की वैल्यू एक हो तो, यम एक हो तो हो तो प्रतिबिंब प्रतिबिंब वस्तु के बराबर बनेगा, वस्तु के बराबर बनेगा। क्या इतनी बात क्लियर हुई? क्या इतनी बात क्लियर हो गई? उम्मीद है क्लियर हुआ होगा। अगली पॉइंट की अगर हम क्या कर ले, बात कर ले, क्या कर ले प्यारे बच्चों, बात। तो यदि यम का मान, यदि यम का मान एक से छोटा हो, एक से बड़ा हो, यदि m का मान एक से बड़ा हो, ये जिधर खुला वो बड़ा है, यम बड़ा है एक से, यम एक से बड़ा हो, तो प्यारे बच्चों यदि यम जो है एक से क्या होता है, बड़ा होता है, तो क्या होता है? तो ध्यान से देखिए, अब यम का मान एक से कब बड़ा होगा, एज ए एग्जाम्पल करते हैं, अगर यहाँ चार रखते हैं प्यारे बच्चों, जब आई का मान अगर चार रखे, यहाँ दो रखे तो दो आया, अगर हम तीन रखे तो एक आया, फिर चार रख दिए एक रख दिए। मतलब कहने का मतलब है प्यारे बच्चों कि जब यम जो है एक से बड़ा हो, जब m एक से बड़ा होगा तो जो प्रतिबिंब होगा वो भी बड़ा बनेगा। कैसे प्यारे बच्चों, अब यहां से जाइए, देखिए हम केवल दो मिनट आपका टाइम ले रहे हैं बस। अब देखिए यम बराबर क्या है, आई बटे ओ है, ठीक। अब अगर हम आई का मान चार रख देते हैं, फिक्स रख देते हैं, और भाई साहब ओ का मान हम एक रखते हैं, फिर ओ का मान दो रखते हैं, ओ का मान तीन रखते हैं, ओ का मान चार रखते हैं, ओ का मान क्या रखते हैं, पांच रखते हैं। मतलब ये चीज बदल रहे हैं, ये चीज ये चीज बदल रहा बार बार, ऊपर वाला नहीं बदल रहा। तो देखो यम का मान किस कंडीशन में एक मिल रहा है प्यारे बच्चों, यहां पर चार आएगा, बड़ा आया एक से, ठीक, एक से बड़ा आया ना। अब यहां पर दो मिला प्यारे बच्चों, तो भाई यहां भी तो एक से बड़े हो, यहां भी एक से बड़ा ही आएगा, एक दशमलव कुछ करके आएगा प्यारे बच्चों, यहां भी आप एक से बड़े हो। अब यहां एक आ गया, ये एक से बड़ा नहीं है, अर्थात इतनी वाली केस, ये तो भाई एक से छोटा हो जाओगे। अब जब ये एक से छोटा हो जाएगा तो इतनी तीनों चीजों में आप पॉइंट पकड़िए ना, क्यों एक से बड़ा आ रहा, क्योंकि आपका जो वस्तु है वो छोटा है। वस्तु क्या है, छोटा है। देखिए वस्तु की लंबाई छोटा है, प्रतिबिंब की लंबाई बड़ी है। यानी जब यम का मान एक से बड़ा होगा तो प्रतिबिंब भी बड़ा बनेगा, इस बात को ध्यान दीजिएगा। तो प्रतिबिंब हो तो प्रतिबिंब वस्तु से बड़ा बनेगा। प्रतिबिंब वस्तु से क्या बनेगा प्यारे बच्चों, बड़ा बनेगा। इस बात को क्लियर रखो। अगली पॉइंट अगर बात कर ले यारो कि यदि यम का मान एक से छोटा हो जाए, एक इस बार बड़ा हो जा रहा है, मतलब यम का मान एक से छोटा हो तो इसका उल्टा हो जाता है। हो तो आगे पॉइंट देखिए यहां पर, तो प्रतिबिंब जो है आपका क्या हो जाता है, छोटा हो जाता है, वस्तु क्या हो जाता है, बड़ा हो जाता है। तो प्रतिबिंब वस्तु से क्या बनता है, छोटा बनता है। प्रतिबिंब वस्तु से छोटा बनता है। प्यारे बच्चों इस प्रकार आप बिना प्रतिबिंब को देखे बता सकते हैं कि प्रतिबिंब बड़ा बना है कि छोटा बना। आपको स्केल फिता किसी की जरूरत नहीं पड़ने वाली प्यारे बच्चों। उम्मीद है कि आपको ये ट्रिक आपको जरूर समझ में आया होगा। कितने लोगों को ये पहले से पता था ये जरूर कमेंट बॉक्स में कीजिए, कमेंट कीजिएगा। और प्यारे बच्चों आप इसका अगर एक स्क्रीनशॉट ले सकते हो तो ले, ले लीजिए। फिर हम बात करने वाले नेक्स्ट टॉपिक की, जिसे हम कहते हैं लेंस की क्षमता। तो गाइस हमारी नेक्स्ट टॉपिक और लास्ट टॉपिक आज की सेशन की रहने वाली है लेंस की क्षमता। अब हम समझेंगे लेंस की क्षमता क्या होता है। एकदम छोटी सी हेडिंग है और प्यारी सी नन्ही सी मुन्नी सी, अब गाना मत गाने लीजिएगा आप लोग। लेंस की क्षमता क्या होती है ध्यान से देखिएगा। अब जो भी लेंस हो, चाहे उत्तल हो चाहे अवतल हो, भाई ध्यान से समझना जरा सा। उत्तल लेंस का काम जो होता है ना, वो केवल क्या करता है कि मुख्य, ये मुख्य अक्ष है, मुख्य अक्ष के समांतर चलने वाली सभी प्रकाश किरणों को, मुख्य अक्ष के समांतर चलने वाली सभी प्रकाश किरणों को अपने फोकस पर सिकोड़ने का प्रयास करता है। समझ रहे हैं मैंने क्या कहा कि भाई मुख्य अक्ष के समांतर चलने वाली सभी प्रकाश किरणों को ये क्या करता है, अपने मुख्य फोकस पर, अपने फोकस पर केंद्रित करने का प्रयास करता है। और अवतल बेचारा क्या करता है, ध्यान से समझिए, अवतल क्या होता है। अब अवतल क्या करता है जानते हैं कि मुख्य अक्ष के समांतर चलने वाली प्रकाश किरणों को वो क्या करता है, फैलाने का प्रयास करता है। क्या करता है, फैलाने का प्रयास करता है। तो भाई किसकी क्षमता की परिभाषा कैसे दोगे, इनका काम सिकोड़ना, इनका काम फैलाना। अब जैसे दो लेंस आपने ले लिया, अगर मैंने कहा कि भाई मैं एक नया नया लेंस लेके आ रहा हूं और बहुत बढ़िया है ये, अब ये क्या कर रहा है कि चलो वो तो उतना सिकोड़ रहा था, इतनी दूर से ले जाके इतनी दूर सिकोड़ रहा था, परंतु ये लेंस की खास बातें क्या है कि भैया ये मुख्य अक्ष के समांतर जितनी प्रकाश किरणें पड़ेंगी सभी प्रकाश किरणों को जो है, सभी प्रकाश किरणों को वो आपसे पहले ही सिकोड़ देगा। चलो आपसे पहले ही सिकोड़ दिया, तो बोलो किसकी क्षमता ज्यादा हुई भाई सिकोड़ने के मामले में, इसकी बोलोगे, इसकी क्षमता क्या हो गई, ज्यादा हो गई। अगर मैंने कहा एक अवतल लेंस लाए प्यारे बच्चों, चलो भाई एक मुख्य अक्ष के समांतर प्रकाश किरणें आपतित हो गई, आपसे ज्यादा ये फैला दिया, लो आपसे ज्यादा फैला दिया। अब बोलो अब क्या करोगे तो भाई इसकी क्षमता ज्यादा है कि इसकी क्षमता ज्यादा? बोलो इसकी क्षमता ज्यादा है ना। तो कैसे कैसे आप डिफाइन कर पा रहे हैं कि ये ज्यादा वो कम है? यानी किसी लेंस द्वारा प्रकाश किरणों को सिकोड़ने या फैलाने की कैपेसिटी को ही तो हम लेंस की क्षमता कहते हैं प्यारे बच्चों। क्या आप समझ पाए लेंस की क्षमता किसे कहते हैं भैया? अगर मुझे उत्तल लेंस की क्षमता जानना है तो कितना प्रकाश किरणों को सिकोड़ पाता है वो उसकी क्षमता हो जाएगी भैया। कि अवतल लेंस की क्षमता जानना तो प्रकाश किरणों को कितना फैला लेता है वो उसकी क्षमता होती है। यानी अगर लेंस की क्षमता को परिभाषित करना है तो हम कह सकते हैं प्रकाश किरणों को फैलाने और सिकोड़ने की क्षमता को ही लेंस की क्षमता कहते हैं। इसे हम पी से व्यक्त करते हैं। किससे व्यक्त करते हैं प्यारे बच्चों? पी से व्यक्त करते हैं। किससे व्यक्त करते हैं? पी से। किससे व्यक्त करते हैं भाई? पी एक प्यारा सा वर्ड है, इससे हम व्यक्त करते हैं। ठीक, अब बात करें इसके मात्रक की, तो भैया इसके जो मात्रक होते हैं ना बहुत, वो भी बहुत प्यारे होते हैं। मात्रक जो होता है डायोप्टर होता है। क्या होता है? डायोप्टर होता है, और जिसे हम किससे व्यक्त करते हैं? कैपिटल डी से। ठीक, बात समझे? लेंस की क्षमता को पी से, मात्रक डायोप्टर। अगर हम यहीं पर बात कर लें लेंस की क्षमता का फार्मूला, तो जो लेंस की क्षमता होती है ना भैया, लेंस की जो क्षमता होती है वो लेंस की फोकस दूरी के व्युत्क्रम होती है, एक बटे एफ के बराबर, एक बटे एफ के बराबर। यानी जिसकी फोकस दूरी जितनी कम रहेगी उसकी क्षमता उतनी ज्यादा रहेगी प्यारे बच्चों। तो ध्यान से समझिए, क्यों? क्योंकि जैसे इसकी फोकस दूरी यहां पर आएगी तो ये यहीं पर सिकोड़ेगा ना, ये यहीं पर सिकोड़ देगा। अब इसकी फोकस दूरी यहां है तो ये यहां लाके सिकोड़ेगा। सीधी सी बात है, कॉमन सी बातें हैं प्यारे बच्चों। तो मैंने क्या कहा कि जिसकी फोकस दूरी जितनी कम रहेगी उसकी क्षमता उतनी ज्यादा रहेगी। तो इस प्रकार लेंस की क्षमता को हम लोग क्या कर सकते हैं, परिभाषित कर सकते हैं प्यारे बच्चों। उम्मीद है कि आपको लेंस की क्षमता बिल्कुल क्लियर हो गए होंगे, बिल्कुल समझ में भी आया होगा। तो अब हम हमारी मुलाकात आपको नेक्स्ट क्लास में नेक्स्ट टॉपिक के साथ होगी। उम्मीद करते हैं कि नेक्स्ट टॉपिक में हम लोग इस चैप्टर को समाप्त कर लेंगे प्यारे बच्चों। फिर जितने फार्मूले हैं हर एक फार्मूले पे आपके एग्जाम में जो सवाल पूछे गए होंगे उन सवालों की हम चर्चा करेंगे प्यारे नेक्स्ट क्लास में। तब तक के लिए आप वीडियो देखें, एंजॉय कीजिए। और प्यारे बच्चों, अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक कीजिए और उन सभी दोस्तों के पास शेयर करना मत भूलिएगा जो इस बार यूपी board से इंटर की तैयारी कर रहे हैं प्यारे बच्चों। तो मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय Bharat, thank you all dear student.